नमस्कार दोस्तों, मैं मिधुन सिंग, स्वागत करता हूँ आप सभी का इस प्रेटफ़ोंपे, जहां पे आप टिचिंग एक्जामिनेशन की प्रेपरेशन करते हो, देखिए, आज मैं बात करने वाला हूँ मुद्दे की पते की, तो आप लोग को सजग रहने की जरूरत है मोधी गौर्मेंट, जी हां, मोधी साहाब ने जो जो वादे करे थे बेरोजगारों से 2004 में, परधान मंतरी बनने से पहले, आप उनकी लिष्ट बना लो, उनके भासन्स को देखो आप, यूट्यूब पे पड़े मिलेंगे आपको, कितने वादों पे उन्होंने काम किया है आप देख सकते हो हर साल की recruitment, जो भी SSE के माध्यम से होता था, KBS के माध्यम से होता था, या किसी और institute के माध्यम से होता था, रेलवे के माध्यम से होता था, आप देखोगे कि number जो है, इसके decrease हुए हैं, गिरे हैं, तो सरकार क्या कर रही है, एक बात मैं पहले बता दू, ज आप नहीं जेल पाओगे, आप लोग अंधभक्ती में lean हो गए हो, आपको कुछ नहीं सूचता है मोधी के भक्ती के अलावा, मोधी को मैंने दो बार भोट दिया है, बिल्कुल मैं मानता हूँ कि मैंने 2014 में भी उन्हें भोट दिया था, 2019 में भी मैंने उन्हें भोट दिया महंगाई बढ़ गई थी, लोग त्राही त्राही कर रहे थे, उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस को भगाओ, मोधी ही हमारे देश को आगे लिके जाएंगे, सारे बेरोजगारों के आँखों में चमक थी, उन्होंने आपका जंडा को उठाया, और आपको परधान मंत्री बनाया लेकिन मोधी जी आप क्या कर रहे हो आप, आप बेरोजगारों के साथ जो खेल रहे हो, उनके भावनाओं के साथ, उनका क्या करोगे आप, सूट-बूड पहन के आप विदेस में घूमने चले जाते हो, जो चाइना जो आपके बर्डर पे आके आपके पीछे धखेल देता है आपकी सेना को हमारी सेना को क्या कर रहे हो आप उनके साथ उनके राष्टपती के साथ आप जूला जूलते हो कहां गई आपकी विदेशनिती ऐसे चीजों में कैसे आप आगे बढ़ोगे मैं बिलकुल एक टीचर होने के नाते सारे स्टुडेंट से गुजारिस करता हूं ये रही मेरी ट्यूटर आईडी आई मिथून सिंग पे आप आई मिथून सिंग पे मुझे फॉलो कर लो बिना किसी एस्पेस के आई मिथून सिंग लिखना है आपको मिल जाएगा मेरी इमेजा पाचानते ही हो आई मिथून सिंग पे आये ट्यूटर पे और मोधी सरकार को मजा चखाना है, ये सरकार बहरी हो चुकी है, और भगत सिंग ने एक बात कई थी, कि सरकारे जो होती है, वो बहरी होती है और उन्हें धमाके की जरूरत होती है सुनाने के लिए, तो हम लोग तो भाई आतंकवादी है नहीं, बम पटाके हमारे पास तो है नहीं हमारे पास एक आउजार है, ट्यूटर का बिल्कुल, सरकार ने इसकी भी जो आवाज निकालते हैं ट्यूटर पे लोग, जो अपनी भावनाओं को रखते हैं ट्यूटर को भी इन्होंने सिकंजा कसने की कोशिस करी, लेकिन ये तो नाकाम हो गया, तो चलिए ट्यूटर पे आना है, आपको और हैस्टेक चलाना है, मोधी रोजगार दो, हैस्टेक मोधी रोजगार दो, बिल्कुल, और आपको एक और बात, आप लोग देखो, के बी डी ट्रिपल एस भी, ये सब जो भी teacher recruitment आती है इसकी preparation में लगे हो, तो चलिए आप लोग को मैं एक नया हैस्टेक देता हूँ हैस्टेक, conduct KBS आपको लिखना है ठीक है न, conduct, सारे capital में लिखोगे या small में, तो small में C को capital में लिखना, और सारे small में, और KBS इसी के साथ रहेगा बिना किसी स्पेस के, KBS full form में रखना है आपको, तो tweet करो आप, और मुझे चरूर tag कर लो उसमें, follow नहीं करना चाहते हो, कोई बात नहीं, आई मिथून सिंग को हमेशा हर tweet में आप tag करो, आपके सारे tweet को मैं like करूँगा और retweet करूँगा, इस सरकार को इनकी हैसियत दिखानी है ये अंग्रेजों की तरह बरताब कर रहे है हमें गिनते ही नहीं है ये हम बेरोजगार को ये गिनते ही नहीं है इन्हें लगता ही नहीं कि देश में बेरोजगार है कोई, इन्हें लगता है कि सारे लोग खुस इराम राजी चल रहा है यहां पे क्या हो रहा है हमारे साथ सपोस करो आपकी एज निकली जा रही है कितने लोगों की एज निकली जा रही है जौब नहीं मिल रहा है मैं आपको एक एक एक्जामपल देता हूँ KBS केंद्रिय विद्याले संगठन 18 में कंड़क्ट हुआ उसके बाद से एक भी रिक्रूटमेंट नहीं आई है कोरोना का बहाना कितना बहाना बनाओगे मोधी जी कुछ तो सरम करो आँख में अगर पानी हो मुझे वो एक पहली स्पीच याद है जब आप पार्लियामेंट में पहुँचके रोए आप वो पानी कहा गया वो पानी को आपको फिर से लाना है और देखो बहुत गरीब लोग हैं जिन्होंने लाखों रुपे खर्च करके बियर डियरेड करा है उनके लिए कुछ करो आप ऐसे नहीं चलेगा और भी जो बेरोजगार है उनके लिए कुछ तो करना ही पड़ेगा आपको ऐसे करोगे तो कैसे चलेगी ताना साही तो आप हिटलर बन जाओगे फिर हम लोगों की बात को अगर नहीं सुना तो इतनी तो बात तय है कि आपकी सत्ता तो जाएगी ही जाएगी आपका नाम जिस तरह से लोगों ने 2014 में जैकारे के साथ 2019 में लाया वही मिट्टी में बिला देंगे ये लोग जनता से बढ़कर लोग तंत्र में कोई नहीं होता है याद रख लेना तो चलिए वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ मैं सेर करना है इस वीडियो को आप चैनल को सब्सक्राइब करो लाइक करो कोई फरक नहीं पड़ता है सेर करो लोगों तक ये इस आवाज को पहुँचाओ आपके उपर ये जिम्मेदारी है कि अच्छे चीज़ों को आप प्रमोट करो कॉमेडी वीडियो ये सौंग की वीडियो आप प्रमोट करते हो सारे चीज़ों को तो इस वीडियो को प्रमोट करो न ये आपके नौकरी से लेना देना है इसका जब लोगडाउन लग गया था तो देखो क्या हुआ था, सोच के देखो सारे चीजों को मोदी जी ने कह दिया कि चलो घर से बाहर नहीं निकलना है किसी को तो आप लोग घर से बाहर निकलना बंद किया आपने तीन महिने तक, चार महिने तक आप घरों में खाना खाते रहे ये खाना किस ने दिया, सरकार ने दिया क्या तो जवाब आपकी लगी रहेगी तो कुछ भी हो जाए, कोरोना आ जाए आप एक साल के लिए भी घर में बैट के खा सकती हो तो सरकारी नौकरी बहुत जरूरी है तो सरकारी नौकरी कौन देगा सरकार देगी न, तो विडियो को सेर करो, और तमाचा लगाओ इस सरकार के गाल पे ऐसे नहीं समझेंगे ये लोग ट्विट करना है 25 फरबरी को जो डेट रखी गई है और रोज तो देखो, पिछले दिन भी ट्रेंड हुआ था ट्यूटर पे मोधी ची रोजगार दो सौरी, जी तो नहीं लगाऊँआ था क्या करूँ, मोधी रोजगार दो, बिल्कुल लगाना है आपको और इस सरकार को सुनाओ भाई ऐसे करोगे तो मिट जाएगी हस्ती, बड़ों-बड़ों की हस्ती नहीं रही तो तुम कौन हो भाई तो चलिए, सेर केजिए वीडियो को अलविदा, जय हिंद